राम कथा सुन दर कर तारी, संशय बिहग उड़ावन हारी। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि राम की जो कथा है वह मन के शंकाओं को दूर करती है। कैसे? जैसे थपड़ी बजाने से पेड़ पे बैठे हुए पंछी उड़ के भाग जाते हैं, ठीक वैसे ही राम की कथा सुनने से आपके मन में जो भी संसारिक शंकाएं हैं, जो संशय है, वो उड़ जाता है और आप मानसिक रूप से स्वस्थ हो जाते हैं। राम कथा सुन दर कर तारी, संशय बिहग उड़ावन हारी। संशय बिहग, बिहग माने पंछी, संशय माने शंका, शंका रूपी पंछी थपड़ी बजाने से, राम की कथा सुनने से उड़ जाता है। इसलिए हमें राम की कथा का श्रवण करना चाहिए। कैसे? मंगल भवन अमंगल हारी, सादर सुनु गिरी राजकुमारी। भगवान आशुतोष माँ पार्वती से कहते हैं कि हे गिरि राजकुमारी, सारे अमंगलों की दूर करने की क्षमता भगवान राम में है, जो दशरथ के प्रांगण में घूमते हैं। आप उनको स्मरण करो। ये चौपाई दो बार गोस्वामी जी ने लिखी है और सिर्फ एक ही चौपाई है जिसको गोस्वामी जी ने दो बार लिखी है। राम कथा सुन दर कर तारी, संशय बिहग उड़ावन हारी। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। और फिर मंगल भवन अमंगल हारी, सादर सुनु गिरी राजकुमारी। जय श्री राम।